Hello friends,
Welcome back to Darpan Boutique.
तो कैसे हैं आप सभी?
आज हम आपको बताने वाले हैं
कुछ इस टाइप की ड्रेस।
तो ये जो ड्रेस है ना फ्रेंड्स, इस ड्रेस की डिमांड बहुत ज़्यादा टाइम से आ रही थी
इंस्टाग्राम पर हमें बहुत बार इसके कमेंट भी आए हैं और बहुत सारी बार हमारे पास इसकी वीडियो भी शेयर हुई है।
कि दीदी आप ये वाली ड्रेस बनाना सिखा दीजिए।
हाँ।
बहुत सारे लोगों ने इसको रेडीमेड भी खरीदना चाहा पर ये बहुत महंगी मिल रही थी, तो इसलिए हम लोगों ने सोचा कि उन्हें आपको सस्ते में बनाना सिखा दिया जाए, आपको इतनी महंगी खरीदना ही नहीं पड़े ड्रेस। इसलिए आज हम आपको इतने सस्ते में बनाना सिखाएंगे कि आप लोगों को लगेगा कि हाँ ये सही है, खरीदने से ज़्यादा बेटर रहेगा इसको बनाना।
बनाना।
बनाना भी बहुत आसानी से बताएंगे, स्टेप बाय स्टेप बताएंगे ताकि आप लोग आसानी से बना सके। कोई भी बना सकता है, बहुत ज़्यादा कठिन काम नहीं है। देखने में बहुत डिफिकल्ट लग रही है कि हाँ बहुत बड़ी ड्रेस है, स्लीव्स में भी डिज़ाइन है, फ्रिल भी है, फिर नेक में भी डिज़ाइन है, चोली में भी डिज़ाइन है, नीचे का घेर में भी डिज़ाइन, फिर उसके बाद फ्रिल, फिर फ्रिल, फिर फ्रिल और फिर डिज़ाइन उसमें, उसके अंदर है ना दीदी बहुत सारा लग रहा है।
हाँ। हाँ, बस वो देखने में ही कठिन है लेकिन बनाने में इतनी कठिन नहीं है।
नहीं है।
तो हम आज आपको इतने आसान तरीके से बताएंगे कि आप लोग एक ही बार में सीख जाएंगे।
तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं
कटिंग करना स्टार्ट। इस ड्रेस को बनाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है, अस्तर के लिए फैब्रिक लिया है हमने क्रेप फैब्रिक, और ये है तीन मीटर फैब्रिक और चौड़ाई में है ये चालीस इंच का। और फ्रॉक का जो मेन फैब्रिक है वो है जॉर्जेट का फैब्रिक और इसको लिया है हमने पूरा तेरह मीटर और चौड़ाई में है ये फोर्टी फोर इंच का। सबसे पहले करेंगे हम अस्तर की कटिंग। अस्तर हमने तीन मीटर लिया है क्योंकि हमारा साइज़ छोटा है। अगर आपका साइज़ बड़ा है तो आप अस्तर चार मीटर ले लीजिए। सबसे पहले हम निकालेंगे हम चोली, कपड़े को फोल्ड कर लेंगे और एक बार और फोल्ड कर लेंगे तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। शोल्डर के निशान लगाएंगे तो कपड़े को पहले सीधा कर लेंगे। अब हमारे नेक जो बन रहे हैं वो बनेंगे छोटे नेक, इसलिए शोल्डर को डाउन करना है। शोल्डर करेंगे हम एक इंच डाउन। शोल्डर हमारे तेरह इंच के हैं तो तेरह का आधा हो जाएगा साढ़े छः इंच। आर्म होल्स आएंगे हमारे छः इंच पर, यहाँ से इंची टेप रखेंगे। चोली की लंबाई हमारी तेरह इंच है तो चौदह इंच पर निशान लगाएंगे। आधा इंच हमारा सिलाई में यहाँ दबेगा और आधा इंच ऊपर दबेगा तो एक इंच हमारा फैब्रिक कवर हो जाएगा। अब लगाएंगे हम फिटिंग के निशान। सीने की फिटिंग हमारी इकतीस इंच की है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो तैंतीस हो जाएगा। तैंतीस का चौथा भाग करेंगे तो सवा आठ इंच आएगा। सवा आठ पर निशान लगा लेंगे। ये रहा हमारा आठ और ये रहे दो पॉइंट एक्स्ट्रा, तो हो गया हमारा सवा आठ इंच। कमर हमारी पच्चीस इंच की है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो सत्ताईस हो जाएगी। सत्ताईस का चौथा भाग करेंगे तो पौने सात इंच आएगा। पौने सात मतलब कि दो पॉइंट कम, सात में दो पॉइंट कम। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, इसको इससे मिला देंगे और यहाँ पर मार्जिन ले लेंगे। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींचना है, यहाँ से इंची टेप को रखना है, इस क्रॉस के पास से एक इंच पर निशान लगाना है। अब इसी निशान के पास से गोलाई कर लेंगे, इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर देंगे।
यहाँ पर एक कट लगा लेंगे और एक कमर की फिटिंग के पास। इन दोनों पार्ट को अलग अलग कर लेंगे। बैक पार्ट इसमें से हटा देंगे, फ्रंट पार्ट को वापस से जमा कर रख लेंगे। यहाँ पर इंची टेप रखना है और एक इंच पर निशान लगाना है। फ्रंट पार्ट में ही निशान लगाना है ये वाले, और गोलाई कर देंगे। इसको यहाँ पर लाकर मिला लेंगे। अब कटिंग करेंगे। इसमें कोई ज़्यादा डीप नेक नहीं बनाना है, गले हमें एकदम पैक टाइप के बनाना है। तो जैसे हमारे कॉलर वाले गले कटिंग होते हैं उस टाइप से इसकी कटिंग करना है। तो गले की विड्थ रखेंगे हम पौने तीन इंच और गले की लंबाई आएगी साढ़े तीन इंच। यहाँ पर भी पौने तीन इंच विड्थ रखना है। लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे और इसमें गोल गला ड्रॉ कर लेंगे। अब कटिंग कर देंगे। अगर आपका साइज़ थोड़ा बड़ा है तो आप ये वाली लंबाई चार इंच रख लीजिए और ये यहाँ की जो चौड़ाई है वो तीन से साढ़े तीन इंच रख सकते हैं, एकदम सही बनेगा आपका। अब ले लिया है हमने बैक पार्ट। तो बैक पार्ट की गले की विड्थ भी हमें पौने तीन इंच रखना है और गले की लंबाई रखेंगे हम डेढ़ इंच। इसमें भी गोलाई कर लेंगे। अब कटिंग कर देंगे इसी निशान पर से। फ्रंट और बैक साइड की चोली हमारी कटिंग हो गई है। अब इसमें से निकालेंगे हम घेर, तो इस कपड़े को खोलकर सिंगल कर लेंगे और दोनों कोने में लाकर इसको डबल कर लेंगे और इसका और शेप बना लेना है। इस वी वाले हिस्से में से करेंगे हम कमर की कटिंग। तो हमारी कमर का साइज है पौने सात इंच, तो यहाँ से लेना है हमें पौने सात इंच। अब यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और इसको मेज़र करके देख लेंगे। तो ये आ रहा है हमारा नौ इंच, नौ नौ इंच पर निशान लगा लेंगे। अब हमारी चोली तेरह इंच की थी, तेरह इंच की हमारी चोली है, तो यहाँ से इंची टेप को तेरह इंच ऊपर निकाल देंगे बाहर। और हमारी फ्रॉक की फुल लंबाई है पचास इंच, लेकिन हम अस्तर रखेंगे उनचास इंच का, क्योंकि ये बाद में फ्रॉक से भी ज़्यादा बाहर निकल जाता है, इसीलिए लटकता है। क्योंकि इंची टेप को वापस से खींच लेंगे और इसको नाप कर देख लेंगे। ये हमारा कितना है, छत्तीस इंच का। यहाँ से लेके यहाँ तक आ रहा है छत्तीस इंच, तो छत्तीस छत्तीस पर निशान लगा लेंगे। अब इन्हीं निशानों पर से कटिंग कर देंगे। यहाँ पर हमें एक छोटी सी कली लगाना है, तो इस कपड़े को लेंगे और इस साइड घुमा लेंगे और इसको इसके ऊपर रखेंगे। एक इंच इसके ऊपर चढ़ा लेना है और इसी के बराबरी से कटिंग कर देना है। अब इसको बाहर निकालेंगे और इसको इसके ऊपर रखेंगे, यहाँ पर आकर हमारा जॉइंट हो जाएगा। अस्तर की कटिंग हमारी हो गई है। अब हम अपना मेन फैब्रिक लेंगे जॉर्जेट। अब हमने ये जॉर्जेट तो ले ली है, पर इसको फोल्ड कितना करना है ये देखिए आप। इसको यहाँ से लेके इसकी चौड़ाई रख रहे हैं हम पंद्रह इंच। इसकी चौड़ाई हमने पंद्रह इंच क्यों रखी है वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी। तो अभी हम ले लेते हैं अपनी चोली का अस्तर और दोनों चोलियों को लेना है और इसके ऊपर रख लेना है। यहाँ से नहीं रखना है, आपको रखना है यहाँ से। ध्यान से सुनिएगा, इसी में यही सब चीज़ें मेन है। यहाँ पर हमने कपड़ा बचा लिया है और ये कपड़ा हमारा यहाँ से बंद है, कोई खुला हुआ नहीं है। यहाँ से सीधा लेना है और यहाँ से इसी के शेप में कटिंग कर देनी है यहाँ तक बराबर। देखिए फ्रेंड्स, हमारी दोनों चोलियाँ निकल गई हैं, पर ये है हमारे साइज़ के हिसाब से। लेकिन अगर आपका साइज़ बड़ा है तो आप इस फैब्रिक को पूरा फोल्ड करिएगा, मतलब कि यहाँ से कपड़ा मत बचाइएगा बिल्कुल भी, पूरा फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद लास्ट से चोली को रखना है और लास्ट से इसकी कटिंग कर देनी है, क्योंकि साइज़ बड़ा रहेगा तो फिर हमें यहाँ पर भी कपड़ा थोड़ा ज़्यादा चाहिए पड़ेगा चुन्नटे बनाने के लिए। ये जो चोली बना रहे हैं इसमें हम यहाँ सामने छोटी छोटी सी चुन्नटे डालेंगे, इसीलिए इसलिए हमने यहाँ पर ये फैब्रिक बड़ा रखा है। अब इस कपड़े को काट कर यहाँ से सीधा कर लेंगे। चोली तो हमारी निकल गई है। अब जो ये जो फैब्रिक बचा है इसमें से निकालना है हमको नीचे का घेर और स्लीव्स। तो जी ये जो हमारा कपड़ा है इसको हमने सिंगल करके रखा है। अब पीछे वाला जो कपड़ा है हमारा लास्ट का, उसको लाना है और इसके ऊपर डबल कर लेना है। इतनी बड़ी थान है कि बस आता ही जा रहा है, आता ही जा रहा है। कपड़े को हमने डबल तो कर लिया है। अब क्या करना है आपको, इसकी विड्थ को चेक कर लेना है कितने इंच की है। तो हमने तो स्टार्टिंग में ही चेक कर लिया था, ये हमारी 44 इंच की थी। तो यहाँ से इंची टेप को रखना है और 44 इंच पर निशान लगा लेना है। अब यहाँ से उंगली रखना है और इसको फोल्ड कर लेना है। पूरा हमारा फोल्ड हो गया है अच्छे से। इसके बाद इसको एक बार और चेक कर लेना है कि ये हमारा 44 का आ रहा है या नहीं, क्योंकि बाद में थोड़ा बहुत कम हो जाता है। अगर नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा और आगे खसका के इसको पूरा 44 का कर लीजिए। इस साइड से भी हमने इसको 44 इंच का ले लिया है और इस साइड से भी इसको 44 इंच का ले लिया है। अब ये हमारे फोर पीस हो गए हैं। तो पहले निकालेंगे हम स्लीव्स। यहाँ से निकालना है हमको स्लीव्स। ये वाला हिस्सा हमारा बंद वाला है और ये वाला हिस्सा हमारा खुला वाला हिस्सा है। इसमें से हम बड़ी वाली जो अम्ब्रेला स्लीव्स होती है ना वो निकाल रहे हैं, पूरा घेर वाली रहेंगी ये वाली स्लीव्स। तो आपको इसको निकालना कैसे वो देख लीजिए आप। हमने अपनी चोली ले ली है, चोली का आर्म होल्स नापेंगे और नापना कहाँ से, जो हमारा फिटिंग का कट है ना यहीं से नापना है। यहाँ से ऐसे करके नाप लेंगे तो ये देखिए हमारा आ रहा है आठ इंच, ये आ रहा है हमारा साढ़े आठ इंच। इतना हमारा सिलाई में दबेगा, ऊपर जब हम शोल्डर दबाएंगे तब, इसलिए आठ इंच तक रखना है हमें को इसे। आठ का आधा कितना हो जाएगा, चार इंच। तो यहाँ से इंची टेप को रखना है, यहाँ से इतना तो हमारे किनारी हट जाएगी, किनारी को हम हटा देंगे। तो यहाँ से ले लेंगे हम इसको चार इंच और यहाँ से भी रखेंगे चार इंच और बीच से भी चार। अब इसको राउंड कर लेंगे, इसको एक बार मेज़र करके देख लेंगे। ये देखिए ये हमारा आठ इंच आ गया पूरा फिक्स। अब इसके बाद लेना है हमें स्लीव्स की लंबाई। तो यहाँ से इंची टेप रखेंगे। जो हमारी स्लीव्स की लंबाई है वो पूरी फुल बाईस इंच की है।
और आधे आधे इंच हमारा दोनों साइड सिलाई में दबेगा तो हो जाएगा तेईस इंच। तो अगर हमें तेईस इंच की आस्तीन कटिंग करना है तो हमें तीन इंच झालर का कम कर लेना है। हम इसमें दो फ्रिल लगाने वाले हैं, दोनों फ्रिल रहेंगी हमारी तीन तीन इंच की, एक फ्रिल लगेगी हमारी कपड़े के ऊपर, स्लीव्स का जो नीचे का घेर रहेगा उस घेर के ऊपर लगाएंगे और एक हम लगाएंगे लटकती हुई। तो जो तीन इंच की हमें लटकती हुई लगाना है उतना हमें फैब्रिक कम कर लेना है। तो तेईस इंच की आस्तीन है हमारी, तो उसमें तीन इंच कम कर लेंगे तो बचेगी बीस इंच की। तो बीस इंच पर निशान लगाना है। ऐसे ही हमें बीस बीस इंच पर निशान लगा लेना है। तो इतनी मार्किंग तो हमने कर ली है। अगर हम इसी पर से कटिंग कर देंगे तो हमारी स्लीव्स बहुत ज़्यादा नीचे से लटकने लगेगी, क्योंकि जब हम स्लीव्स की कटिंग करते हैं तो जब स्लीव्स की कटिंग होती है तो नीचे से हम स्लीव्स को साढ़े तीन इंच डाउन भी करते हैं। इसमें तो अभी हमने कुछ भी डाउन नहीं किया है। अगर हम इतनी कटिंग कर देंगे तो हमारी स्लीव्स लटकने लगेगी। इसलिए हमें यहाँ से नीचे वाली साइड से, मतलब ये जो खुला वाला हिस्सा है वो नीचे वाली साइड है, तो नीचे वाली साइड से तीन इंच पर निशान लगाना है और यहीं से इसको हल्का हल्का सा इसी से मिला लेना है इस तरीके से। अब इस निशान पर से कटिंग कर देंगे। यहाँ पर सेंटर का कट लगा देंगे और स्लीव्स को करेंगे साइड में। अब हमें निकालना है बीच वाला घेर, तो बीच वाला घेर निकालना कितने का है आप वो समझ लीजिए। देखिए हमारी जो पूरी फ्रॉक है उसकी लंबाई है पचास इंच, उसमें से हमने तेरह इंच की चोली निकाल ली है, ठीक है। इसके बाद हम इसमें तीन फ्रिल भी ऐड करने वाले हैं, तो हमारी फ्रिल की जो लंबाई है वो रहेगी नौ इंच की। एक फ्रिल हमारी नौ इंच की रहेगी और दूसरी भी नौ नौ इंच की रहेगी, तो दोनों नौ दुन दोनों नौ नौ इंच की हो जाएंगी। और एक नीचे हम छोटी फ्रिल भी लगाएंगे जो रहेगी हमारी तीन इंच की। तेरह इंच की हमारी चोली है तो हमने यहाँ पर तेरह इंच ले लिया। हमारी एक फ्रिल नौ इंच की है तो हमने नौ ले लिया। अब हमारी एक और फ्रिल नौ इंच की है तो हमने नौ ले लिया। अब देखिए यहाँ पर हमारी एक छोटी फ्रिल भी लगेगी, वो है तीन इंच की, तो तीन इंच ले लिया। अब इन सबको प्लस कर लेंगे तो हो जाएगा हमारा थर्टी फोर इंच। तो हमारी फ्रॉक की लंबाई है पचास इंच, पचास में से हम थर्टी फोर माइनस कर देंगे तो बचेगा हमारा सोलह इंच। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की लंबाई रखना है हमको सोलह इंच की। सोलह इंच की हमें बनकर तैयार चाहिए तो इसमें एक इंच प्लस करेंगे दोनों साइड मार्जिन का, यहाँ पर और यहाँ पर सिलाई में दबेगा, एक इंच हमारा सिलाई मार्जिन हो जाएगा तो सत्रह इंच हो जाएगा। सत्रह इंच की हमें ये कटिंग करना है। सत्रह इंच वाला घेर हमें निकालना कहाँ से है, तो देखिए फ्रेंड्स इस फैब्रिक को हमने एक साथ फोल्ड कर लिया था स्लीव्स का और घेर का, ताकि हमारा कपड़ा बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। क्योंकि अगर हम स्लीव्स तो हमें ये बड़े घेर की ही बनाना थी, अगर हम इसको एक एक करके निकालते, पहले स्लीव्स निकालते तो जो यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा बचता जो लंबाई में से, तो ये वेस्ट चला जाता हमारा।
वेस्ट ही जाता वो तो, और फिर बाद में हमें कपड़ा कटिंग करके सीधा करना पड़ता, कोई मतलब नहीं निकलता। इसलिए हमने पहले ही ऐसा इसको फोल्ड किया, थोड़ा बड़ा कर, जिससे कि हमारा नीचे का, जिससे कि हमारा बीच वाला घेर भी निकल जाए और हमारी स्लीव्स भी निकल जाए। तो यहाँ से हमने स्लीव्स निकाल लिए इस कोने से। अब वो जो उस साइड वाला कोना है वहाँ से हम बीच वाला घेर निकाल लेंगे। कपड़े को कहीं भी खींचतानी नहीं करना है, आपको उस कोने के पास पहुंच जाना है और वहीं से कमर की कटिंग करना है। अब हम इस कोने से घेर की कटिंग करेंगे। हमें यहाँ पर भी थोड़ी सी चुन्नट चाहिए, इसलिए इस फैब्रिक को थोड़ा सा बड़ा लेंगे हम। ये हमारी चोली है, इसको लेंगे, यहाँ पर निशान लगा लेंगे और एक इस साइड भी लगाएंगे। ये हमारा कितने इंच का है इसको नाप लेंगे, दस इंच का। बीच से भी इंची टेप को रखेंगे और दस इंच पर निशान लगा लेंगे। अब ऐसा ही राउंड कर लेंगे इसको पूरा। अब लगाएंगे हम लंबाई का निशान। देखिए ये वाली जो हमारी लंबाई थी वो कितनी निकली थी, सत्रह इंच की। तो यहाँ से इंची टेप को रखना है और सत्रह इंच पर निशान लगाना है। इसको राउंड कर लेंगे। अब इन्हीं दोनों निशानों पर से कटिंग कर देंगे। ये निकल गया हमारा बीच का घेर। और ये जो फैब्रिक बचा है ये भी बिल्कुल वेस्ट नहीं होने वाला है। इसमें से निकालेंगे हम जो छोटी वाली फ्रिल है ना हमारी, जो नीचे घेर में लगे वो भी निकाल लेंगे। और अगर फिर भी बच गया कपड़ा तो जो हमारी स्लीव्स पे लगने वाली है वो भी निकाल लेंगे इसी में से, क्योंकि अगर ये ओरेब रहेगा तो अच्छे से घुमा घुमा सा दिखेगा। उसकी जो फ्रिल है ना वो बहुत अच्छी घुमी घुमी दिखेगी। ये जो हमारा कपड़ा है इसको काट कर पहले सीधा कर लेंगे। तीन इंच की हमें फ्रिल तैयार चाहिए तो हमें चार इंच की कटिंग करना पड़ेगी। तो यहाँ से लगाएंगे चार इंच पर निशान, इसी निशान पर से कटिंग करेंगे। ऐसी ही फ्रिल हमें एक और निकालना है तो इसी को रख लेंगे इसी की बराबरी से, इसी के जैसे कटिंग कर देंगे। ये हमारी दूसरी फ्रिल भी निकल गई है। अब ये जो फैब्रिक और बचा है इसमें से भी एक फ्रिल और निकाल लेते हैं। तो हमारी ये तीसरी फ्रिल भी निकल गई है। यहाँ पे हमारा थोड़ा सा कम है तो यहाँ से कट करके इसको ज्वाइंट कर लेंगे। फ्रेंड्स हमारी चार चार इंच की तीन पट्टियां निकल गई हैं फ्रिल की। तो ये लगाना है हमको स्लीव्स में, वो भी डबल। आधी हमारी यहाँ पर लगेगी और आधी हमें इसके ऊपर लगाना है। तो हमारी स्लीव्स का पूरा काम कंप्लीट हो गया है। बस एक चीज़ और बची है कि ये जो हमारी किनारी है इसको हमें कटिंग करके हटाना है। अगर हम इस किनारी को नहीं कटिंग करेंगे तो ये यहाँ से ऐसे खिंचेगी, तो यहाँ से खिंचाव आएगा तो वो बुरा लगेगा, अच्छा नहीं दिखेगा। किनारे की कटिंग कर देंगे। अब हो गई है हमारी पूरी स्लीव्स कंप्लीट। ये हो गई इसकी फ्रिल और ये स्लीव्स। अब ये जो फैब्रिक बचा है हमारा, इसमें से हमें निकालना है नीचे की जो दो फ्रिल बची थी वो। तो ये जो हमारा कपड़ा है इसको लेंगे और इसको घड़ी बनाकर इकट्ठा कर लेंगे।
कपड़े को फोल्ड करने के बाद हमारी फर्स्ट फ्रिल कितनी निकलना है ये देख लीजिए। फ्रिल हमारी 9 इंच की है, 2 इंच हम इसमें प्लस करेंगे तो हो जाएगा हमारा 11 इंच का। 2 इंच हम प्लस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये जो हमारी फ्रिल रहेगी इसको हम यहाँ पर ऊपर एक्स्ट्रा वाली फ्रिल लगाएंगे, यहाँ पर हमारी पीको रहेगी और इसलिए हमने इसको 2 इंच बढ़ाया है, क्योंकि 1 इंच तो हम इसको ऊपर निकाल देंगे और आधा इंच हमारा पीको में चला जाएगा यहाँ पर और आधा इंच नीचे पीको में जाएगा। तो आधा और आधा मिलाएंगे तो 1 इंच हो जाएगा और 1 इंच हमारा बाहर निकल जाएगा, इसलिए हमने 2 इंच बढ़ा लिया है। तो 11 इंच की हमें फ्रिल कटिंग करना है। यहाँ से इंची टेप को रखना है और 11 इंच पर निशान लगा लेना है और एक निशान यहाँ पर लगा लेंगे 11 इंच पर। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच लेंगे, इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे। ये जो हमारा फैब्रिक था ये हमारा 8 मीटर फैब्रिक था, तो हमारी फर्स्ट फ्रिल निकल गई है 8 मीटर की। अब हमें सेकंड फ्रिल जो चाहिए वो चाहिए पड़ेगी 16 मीटर की। तो ये जो फैब्रिक है इसमें से हमें 2 फ्रिल निकालना है, 11 इंच की एक, फिर एक 11 इंच की, तो ये हमारी डबल हो जाएगी। वैसे भी फ्रिल में डबल फैब्रिक लगता है। ये हो गई हमारी सेकंड फ्रिल की दोनों पट्टियाँ, फर्स्ट भी निकल गई, सेकंड भी निकल गई। अब निकालना है हमें थर्ड फ्रिल। 3 इंच की फ्रिल चाहिए हमें, तो 4-4 इंच पर निशान लगाना है। 4-4 इंच की हम इसमें से 3 पट्टियां निकाल रहे हैं, क्योंकि हमारी फर्स्ट वाली फ्रिल में हमने एक पट्टी निकाली थी और सेकंड वाली फ्रिल जो थी उसमें हमने 2 पट्टियां निकाली हैं और जो हमारी थर्ड वाली फ्रिल है उसमें हम 3 पट्टियां लगाएंगे, क्योंकि वैसे भी डबल होता जाता है। 3 फ्रिल की पट्टियां हमारी निकल गई हैं। ये हो गई हमारी थर्ड फ्रिल। इसी के साथ हमारी पूरी फ्रिल निकल चुकी है। जितनी भी हमारी फ्रॉक में फ्रिल लगने वाली हैं वो सारी फ्रिल निकल गई हैं। इसी के साथ अब हो गई है हमारी पूरी फ्रॉक की कटिंग। फ्रेंड्स, अभी हमारी फ्रॉक की पूरी कटिंग तो नहीं हुई है, क्योंकि अभी हमारे गले की झालर भी रह गई है। जो हमारे चोली के पास से कपड़ा बचा था वो ले लेना है और इसमें से गले की झालर को कटिंग करना है। कैसे करना है, गले की झालर लगेगी हमारी यहाँ पर, तो ये हमारी बढ़ती हुई लगाना है हमको, तो हमें बनाना है 1 इंच की झालर और वो बनाएंगे हम डबल। तो डबल में रहेगी हमारी, तो 1 इंच की इस साइड और 1 इंच अंदर वाली साइड, तो हो गया हमारा 2 इंच का, और आधे इंच हमारा सिलाई में दबने का, तो हो गया हमारा 2.5 इंच। तो 2.5 इंच की हमें यहाँ पर पट्टी कटिंग करना है। 2.5 इंच की हमारी एक पट्टी और 2.5 इंच की एक पट्टी और कटिंग करना है, हमें 2 पट्टी कटिंग करना है इसमें से। पहले हमें ये किनारी काट कर हटाना पड़ेगी। अब निकालेंगे हम इसमें से ढाई ढाई इंच की पट्टियाँ। अब इसी निशान पर से कटिंग करेंगे।
अब आप ये सोच रहे होंगे दो पट्टियां कटिंग क्यों कर ली हैं, क्योंकि एक पट्टी हमारी छोटी पड़ जाती है, इसलिए हमने दो पट्टियां कटिंग की हैं। नेक की फ्रिल के साथ ही हमारी पूरी फ्रॉक की कटिंग कंप्लीट हो गई है। ये रही हमारी पूरी फ्रॉक, ये हमारी चोली और ये है उसकी नेक की फ्रिल, और ये रहा हमारा घेर। ये हमारा फर्स्ट घेर है और ये है फर्स्ट फ्रिल और ये हमारी सेकंड फ्रिल, दोनों ही सेकंड में आ जाएंगी हमारी। और ये रही हमारी थर्ड फ्रिल, तो ये तीनों जोड़ के एक साथ थर्ड फ्रिल बन जाएगी। और ये रही हमारी स्लीव्स और ये है स्लीव्स की झालर। इसी के साथ हमारी पूरी फ्रॉक कंप्लीट हो गई है। तो मैंने एक एक चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाई है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब इसकी stitching हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि ये वाली वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा काम है, इसलिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी भी हो गई है, इसलिए इसकी stitching करने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो दोनों मिलाकर बहुत ही ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाएगी। इतनी बड़ी वीडियो आप लोग देख देख के थक जाएंगे, इसलिए इसकी stitching अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।